इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे ताकि हर विषय को समझना आसान हो। भले ही आपने पहले कभी हस्तरेखा विज्ञान का अध्ययन ना किया हो। ये वीडियो के अंदर हम बात करेंगे मुकेश अंबानी की वाइफ के बारे में, उनके हाथ के बारे में, Mount of Venus के बारे में हम बात करेंगे। Mount of Venus का इलाका, जो शुक्र का इलाका, वो ये वाला होता है। हस्तरेखा विज्ञान में हर बात के पीछे एक कारण होता है, इसलिए हमें उन हस्त रेखा जो देखते हैं उनकी बातों को हमें अपनाना चाहिए जो तर्क और कारणों के साथ अपनी बात समझाने की कोशिश करते हैं। हर चीज़ को बताया नहीं जा सकता है, इस चीज़ को भी रियलाइज़ कीजिए कि हर चीज़ को नहीं बताया जा सकता है। अब जब हम बात कर रहे हैं Mount of Venus की, इनके पास बहुत सारी लग्जरीज़ हैं, बहुत सारी लग्जरीज़ हैं, अपना प्राइवेट प्लेन भी है, लेकिन इस माउंट को देख के नहीं बताया जा सकता है। देखिए, जित कई और लोग हो सकते हैं, कई और औरतें हो सकती हैं, आदमी लोग हो सकते हैं जिनका Mount of Venus ज़्यादा उभरा हुआ हो, और उभरा हुआ नहीं होने के बाद भी, उभरा हुआ अच्छा खासा इनसे ज़्यादा कंपैरिजन ज़्यादा उभरा हुआ होने के बाद भी वो गरीब हो सकते हैं। लेकिन इनका जब हम देख रहे हैं Mount of Venus तो बहुत मतलब कि थो, थोड़ा बहुत उभरा हुआ है, लेकिन एक्सट्रीम का नहीं उभरा हुआ है, एक मीडियोकर टाइप है, मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा उभरा हुआ है। सो, ये ज़रूरी नहीं है कि Mount of Venus आपका अच्छा होगा तभी आपकी लग्जरियस लाइफ रहेगी। और भी कुछ रेखाएं हो सकती हैं, माउंट हो सकते हैं, कुछ साइन हो सकते हैं जो ये बताएंगे कि ठीक है हमारी पोजीशन ज़्यादा अच्छी होगी, पावर ज़्यादा अच्छी होगी, कई सारी चीज़ें अच्छी होंगी। अब जब Mount of Venus ज़्यादा उभरा हुआ रहता है तो व्यक्ति ज़्यादा इंजॉय करता है, इंजॉयमेंट उसकी लाइफ में ज़्यादा रहता है, चाहे वो गरीब हो लेकिन फिर भी इंजॉयमेंट रहेगा। वीनस को कहेंगे, शुक्र पर्वत को कहेंगे, जैसे ज्योग्राफी में कहा गया है वीनस क्या है, वीनस है बेसिकली एक डेंस प्लैनेट है, एक वार्म प्लैनेट है। तो जिसका ज़्यादा उभरा हुआ रहेगा वो उसमें ज़्यादा हाई एनर्जीज रहेंगी। डेंसिटी को हम एनर्जी से कोरिलेट करते हैं, और वार्मथ को हम कहेंगे कि व्यक्ति में वार्मथ ज़्यादा रहेगी, जब मिलेगा तो बहुत प्यार से मिलेगा।
बहुत जोश के साथ मिलेगा। वैसा व्यक्ति जिसका Mount of Venus ज़्यादा उभरा हुआ होगा, वो ऑटोमेटिकली अगर किसी बीमार व्यक्ति के पास भी जाके बैठ जाएगा, उसमें भी एनर्जीज इंजेक्ट कर देगा। जिसका वीनस ज़्यादा उभरा हुआ रहता है, गद्देदार होता है, तो वो उसमें हाई एनर्जी लेवल्स रहेंगे। लेकिन कई बार ये आलस्य भी दे देता है। उन लोगों में आलस ज़्यादा आ जाएगा जिनका ये वाला शुक्र का इलाका ज़्यादा उभरा हुआ होगा और हाथ बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम का कुछ ज़्यादा ही मुलायम रहेगा, तो आलस दे देगा। लेकिन अगर Mount of Venus ज़्यादा उभरा हुआ है और हाथ में एक फर्मनेस है, हाथ को जब आप छुएंगे तो फर्म, देखिए एक तो स्किन होती है, स्किन और हार्डनेस में अंतर होता है एंड हार्शनेस में अंतर होता है। जैसे कई बार आप स्किन को छुएंगे तो आपको लगेगा जैसे आप किसी चीज़ खुदरे पे आप जैसे सैंड पेपर पे आप हाथ चला रहे हैं। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं फर्मनेस की बात कर रहा हूँ। तो ये वाला इलाका शुक्र का पर्वत उभरा हुआ रहेगा और हाथ में एक फर्मनेस रहेगी, तब व्यक्ति में हार्डवर्किंग नेचर आ जाएगा। जितना ज़्यादा हाथ में सॉफ्टनेस आ जाएगी, स्किन में सॉफ्टनेस आ जाएगी, वो सेंशुअलिटी की तरफ चला जाएगा। पहले तो उभरा हुआ है क्योंकि ये सेक्सुअलिटी का इलाका है, वीनस का इलाका, साथ के साथ ही साथ अगर हाथ भी बहुत सॉफ्ट हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा वो अपने सेंसेस को ग्रेटिफाई करेगा। सेंसेस कौन सी होती हैं? विजुअल सेंस, आंखों से अच्छा दिखना चाहेगा, टेस्ट अच्छा करना चाहेगा, अच्छी बातों को सुनना चाहेगा, स्किन पे वो चाहेगा कि मतलब कि स्किन को कोई टच करे। तो ये वाले जो प्लेजर्स होते हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएंगे वीनस के साथ साथ। वीनस लोग बस यही सोचते हैं कि मेरा वीनस ज़्यादा उभरा हुआ रहेगा तो मैं ज़्यादा अमीर हो जाऊंगा। ऐसा कोई भी इसमें कोई गारंटी नहीं है। वीनस का उभरा हुआ होना केवल और केवल आपके हाई एनर्जी लेवल्स, जैसे सपोज कीजिए कि आप बीमार हो गए, अब आपको रिकवरी कैसे कैसी होएगी, ये आपका Mount of Venus determine करेगा। हाथ भी अगर हार्ड है और वीनस उभरा हुआ है तो आपकी रिकवरी बहुत ही तेज़ हो जाएगी। डॉक्टर कहेगा पाँच महीने लगेंगे, हो सकता है आप पाँच दस दिन में ही उठ खड़े होंगे। देखिए और भी कंडीशंस हैं, केवल यही चीज़ नहीं है कि मैं वीनस को देख के ही कहूँ, उसमें मंगल भी देखेंगे। तो कई सारी चीज़ों को देख के हम एनालाइज करते हैं। एक रेखा से अपनी ओपिनियन बना लेना डिफ़िकल्ट होता है और मतलब कि उसमें बताया भी नहीं जा सकता है। सो हमें जब भी देखें पूरे हाथ को देखें, एक रेखा से देख के कुछ कंक्लूजन नहीं निकालें, क्योंकि फिर हमारी जो reading होगी वो परफेक्ट नहीं रहेगी।
इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में हमने बात की थी पैसे के बारे में, लग्जरी लग्जरियस लाइफ के बारे में। यहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि वीनस अपने आप में डिटरमाइन नहीं करता है कि आप अमीर होंगे या लग्जरियस लाइफ लीड करेंगे। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ नोटिस की अगर हो तो हमने यहाँ पे एक रीजनिंग दी है, हमने कुछ रीजनिंग देने की कोशिश की है, कारण बताने की कोशिश की है। बिना कारण बनाए हुए आप किसी भी चीज़ पे बिलीव मत कीजिए, ना मेरी बात पे ना किसी और की बात पे। Thank you for watching this video. Bye and take care.